हेलो दोस्तों, मैं Dileep Kumar आज फिर एक नए वीडियो के साथ आपके साथ हूँ। आज के वीडियो में हम लोग Synergy Door Drive के बारे में जानेंगे। Synergy और Lift Master का doordrive दोनों का फंक्शन एक जैसे ही होता है। तो इसमें प्रोग्रामिंग करने के लिए आपको प्रोग्रामिंग की प्रेस करना है और ये फर्स्ट में जो शो कर रहा है ओपन फास्ट स्पीड, जिसमें हम लोग 80 सेट करके रखते हैं। और ये जो सेकेंड में आपका शो कर रहा है आपका क्लोज फास्ट स्पीड, जिसमें हम लोग 60 सेट करते हैं। क्लोज के टाइम किस स्पीड से lift बंद होगा, है ना। इसको आप 60 टू 65 सेट कर सकते हैं। और जब भी नेक्स्ट में जाना है आपको इंटर बटन प्रेस करना है। <clears throat> Sorry, third में अगर आप जाते हैं तो इसमें ओपन स्लो स्पीड, ओपन के टाइम हम लोग जीरो वन रखते हैं। फोर्थ में आपका है क्लोज स्लो स्पीड, इसको भी आप तो नेक्स्ट हम लोग फाइव में फिफ्टीन सेट करते हैं। फिफ्टीन आपका होता है ओपन स्लो डिस्टेंस। जब भी lift दरवाज़ा हाई स्पीड में पीछे की तरफ खुलता है तो पीछे जाके टकराए नहीं, इसलिए हम लोग एक डिस्टेंस पे वो स्लो ले ले, तो वो हम लोग डिस्टेंस यहाँ से फिफ्टीन सेट करते हैं। नेक्स्ट सिक्स में आपको ट्वेंटी सेट करना है, जो कि क्लोज स्लो डिस्टेंस के लिए है। नेक्स्ट आप सेवन में आपको ट्वेंटी सेट करना है, जो कि ओपन ब्रॉक ब्रेक स्लोप, ब्रेक लगने के समय धीरे धीरे ब्रेक लगे, अचानक से नहीं। एट में आपका क्लोज ब्रेक स्लोप, जिसमें आपको ट्वेल्व सेट करना है। नेक्स्ट नाइन में हमें फिफ्टीन सेट करना है, जो कि क्लोज सेफ्टी फोर्स के लिए होता है। एंड नेक्स्ट जीरो में हमें ट्वेल्व सेट करना है, जो कि क्लोज होल्डिंग फोर्स, दरवाज़ा को होल्ड करके रखने के लिए होता है। ऐसा नहीं हो रनिंग के दर ड्यूरेशन में दरवाज़ा ओपन हो। तो ये आपका कंप्लीट प्रोग्रामिंग हो गया। फंक्शन की आप प्रेस कर देते हैं तो आपका ऑटो ट्यूनिंग दरवाज़ा का हो जाएगा और कंप्लीट प्रोग्राम होगा और दरवाज़ा आपका प्रॉपर ओपन होगा, प्रॉपर क्लोज होगा, टाइम टू टाइम स्लो लेगा और सेफ्टी फोर्स के वजह से वो अच्छे से कनेक्टेड भी रहेगा। और आप जो यहाँ पे डिप स्विच देख रहे हैं, इसका दो और तीन को ऑन रखना है और बाकी को ऑफ रखना है, एक और चार को। अब हम लोग इसका कनेक्शन के बारे में बात करें तो ओपन लिमिट का कनेक्शन दो तीन में होगा और क्लोज लिमिट का भी कनेक्शन दो तीन में होगा। जीएनडी और ओपन लिमिट का वायर आपका कार्ड में जाएगा और जीएनडी और क्लोज लिमिट का वायर आपका उसमें जाएगा। नेक्स्ट हम लोग फॉरवर्ड रिवर्स का कनेक्शन बात करें तो आपका तेरह चौदह पंद्रह में कॉमन जाएगा, तेरह में आपका फॉरवर्ड जाएगा और सोलह में आपका रिवर्स जाएगा। तो तेरह और चौदह और पंद्रह को आप लूप भी कर सकते हैं कॉमन को। तो ये आपका बेसिक कनेक्शन होता है।
Lift Master और Synergy Door Drive का। तो ये आपका ओपन लिमिट क्लोज लिमिट के साथ आपका फॉरवर्ड रिवर्स का कनेक्शन और इस साइड यहाँ से मोटर आउटपुट जाता है और इस पॉइंट से आपका इनपुट हम लोग 220 देते हैं। तो ये कंप्लीट कनेक्शन है Synergy door drive. Thanks for watching. अगर कोई आपको डाउट हो तो कमेंट कमेंट करके बता सकते हैं। Thank.